हलो फ्रेंज स्वागत है आपका हमारी यूट्यूब चैनल हेल्ट अप्सकान हिंदी में अम्रूत की पत्तियों की कई हेल्ट बैनेफिट्स होते हैं जिसके बारे में हमें पता ही नहीं है इसमें ऐसे चमतकारी गुंड है जो आपकी कई बिमारियों को एक पल में दूर कर सकत हैं तो अच्छा बाल और स्वस्थे की देखभल के लिए अम्रूत की ताजी पत्तियों का रस या फिर इसकी बनी हुई चाय बहुत ही फाइदेमद होती है बजन घटाना हो कढ़िया की दर्द ने परिशान कर रखा हो या फिर पेट दर्द ठीक ना रहता हो तो आप अम्र बीमारे में बहुत कम लोग जानते हैं यह कई बीमारे में फाइदेमेंद होती है आज हम आपको अम्रूत की पत्तियों के ऐसे फाहिदे बताएंगे जो आपने कभी सोचे भी नहीं होगे तो इसे जानने के लिए हमारे आज की वीडियो देखती रही है और मेरे आप सभी स कि यह आपने हमारे चानल को आप यह रखा तुप कानल नहीं किया है तो अभी हमारा चानल को वीडियो के लिए देगर रट कलर की बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लिए साथ में बेल अपन को पैस किजिए से आपको हमारे फ्यूचर वीडियो के अपडेट सुरंत ही मिल सकें कई लोग बालों में मवजूत रूसी से बेहत परिशान रहते हैं कई बर एंटी रेंट्रोफ चैंपू भी इस समस्य का सही ट्रीट्मेंट नहीं कर पाते हैं ऐसे में अ इस उपाई के सिर्फ एक यूज से ही आपकी बालों में नहीं चार्ट चमक तो आही जाएगी साथ ही रूसी भी हंडेट परसंट खत्म हो जाएगी डेंगो बुखार के प्राकरतिक उप्चार के लिए अम्रूद के पत्तों का व्योग किये जाता है ऐसा इसलिए है क्योंक पानी में अम्रूद के नौ पत्तों को बाले और अब इसे तब तक उबाले जब तक है पानी तीन कप ना हो जाए इसके बाद इस मिश्रन को ठंडा होकर दिन में तीन बार एक ही कप का सेवन करें यह डेंगो बुखार के लक्षनों को कम करने में बहुत ही बैनेफिशल रह दिया साथ ही इसमें लोग ग्लाइसमिक इंडेक्स होते हैं जो वजन घटाने में हैट्पून भूमिका निभात है वजन को कम करने के लिए रूट के पतों से निकाले गए रसको अगर आप दिन में खाली पीते हैं तो आप सिर्फ साथ दिन में कम से कम 2 kg तक वजन कम कर सकत हैं इसके साथ ही मैं उम्मीब करती हूं कि आपको हमारी वीडियो जरूर पसंद आए तो प्लीज से लाइक करें शेयर कीजिए हमारे चानल को अभी सब्सक्राइब कर लिए साथी बैल ऐकॉन को प्रेस के जैसे आप हमारे चानल की को अभी वीडियों में स्था कर सकें सब्सक्राइब करें सकते हैं स्क्रेंट पर दी गई वीडियो को भी देखिए थैंक्स वाचिंग आप वीडियो टेक गेर और बाबाई